आश्लामटरेकों, चैप्टर नोर 2 Experimental टेखिनिक में, नेक्स्ट टेखिनिक आज हमने अजिकने यह क्रिस्टलाइजेशन, इससे प्रिवियस टेखिनिक हम डिसट करके हैं, वो है फिल्ट्रेशन, अब इस टॉपिक में जो बेसिकली चीजे हमने जिसेस करना हैं, वो है क्रिस कि कंसलेजेशन की definition है heading दिये दो definition अब definition क्या सिंपर सी definition है the process वो तरीका कर दो process of obtaining crystal crystals को हसल करने का तरीका कर रहे है फ्रॉंग दा कूलिंग ओफ ठंडा करने के बाब फ्रॉंग दा कूलिंग ओफ हॉट कंसंट्रेटिड सुलुशन हॉट कॉंसंट्रेटिड किसी भी शह के हॉट कंसंट्रेटिड सुलुशन को ठंडा करके जो किसल्स हासल कि जाते हैं उस तरीका कार को हम नाम दे जोते हैं क्रिस्टलाइजेशन बसले मैं आपके साथ से बेस्ट इग्जेंपल देता हूँ शीरा बढ़िए शीरा होता है आपने कभी देखा होगा चीन इस तरीका का आ रहे हैं यह हमारे पास क्रिस्टलाइजेशन जानी कि मिश्टलाइजेशन का नाम दे रहे होते हैं इसी तरह आपने कभी मठाई क्यूंकि जो मठाई बनती है इसको उठाके शीरे के अंदर डालते हैं शीरे के अंदर डालके बाद में रख देते हैं अब आदफ ऐसा होता है कि घर में मिठे लेका आता है बज जाती बजने के बाद आप उसको फ्रिजी को उपर वाले खाने में रख देते हैं जब वो जमती है ना तो इसके अंदर आ यही वो होता है कि पहले उसी रहा था जैसे आपने इसको ठंडा किया दो चीनी के स्वाइब कर वांगे किसी भी शैया को प्यूरीफाय करने के लिए हम क्रिस्टलाइजेशन का तरीका का इस्तिमाल कर रहे होते हैं यह सिंपड़ सी बात आपने गयाद रखने हैं अच्छा इसके बाद मारे पास प्रिंसिपल वच्छा प्रिंसिपल लाजमी याद किजिए गा ब्रिंसिपल पर पा कुछ चीज ले नहीं है जिस चीज की क्रिस्टलोलाज़ेशन करना चाते आपने साथ से पहले एक सॉलवेंट लेना है पानी साहब गरार old to get करना वह आजया के पढ़नेंगे का सौलोवन कौन कौन से चूज़ कर सकते हैं आपने सबसे पहले एक सौलुमेंट लेना है मैं सपोस कर रहे तो वाटर ले लिए इसके अंदर आप ने वह सब्सांस डाल दे लिया सबस्टांस जाल के आपने इसको अच्छे तरीके से हल करना है हल करने के बाद आपने इसको गरम करते रहना है साथ एक वक्त आएगा वो जो चीज आप डाल रहे हुआ हल होना बंद हो जाएगी जैसे ही बन दो तो आपने क्या करना है उसको उठाके उसको ठंडा करना है थंडा थंडा करने के बाद उसके अंदर जो एक्सेलिक को बेठा होगी वह कूल होने एक प्रासल की नीचे बैठना γyu प्रिंसिबल बात बता हूं बचे क्रिस्टलाइजेशन प्रॉसस के लिए उस चीज का लो टंपरेचर पे कम हलो पानी में या किसी भी सॉल्मेंट में और हाइट अपरेचर पे ज्यादा बस यह इसका प्रिंसिबल जब आप इसको दुबारा फिट ठंडा करें मतल करता है यह करता हुएं यह वाला इसको गरम कर लेता हूँ मैं दोवल ले लिए कॉंटेनर ये वाला वाटर है मेरे पास 0 डिगरी संटी ग्रेट पर अगर मैं इसमें चीनी की बात करूं जो भी चीज़ की के अंदर उस वालव पर कम लो और हाई टंपरेचर पे उस सॉल्वेंट के अंदर ज्यादा लो और जब आप उसको दुबारा फिट तंडा गरो चो एक्स्ट्रा माउंट मतलब आप दुबारा सो से जीरू पर लेके आओंगे तुज़ एक्स्ट्रा माउंट कौन सी है इन दो पूरे का पूरे क्रिश्लाइशन पॉसस्स बेस कर रहा होता है सप्राइब यह हमने बात यहां लिखनी है थोड़ से चुछ है नहीं देश्चांस वो शया कि अगर सब्स्चानस इस लेस सॉलवल ओ लेस सॉलवल अट लॉओ टंपरेचर आड़् लॉओ temperature and highly soluble highly soluble in solvent उस solvent के अंदर highly soluble in solvent at high temperature high temperature केता जी वो शय कम temperature पे उस शयक अंदर जो भी चीज़ आप हल करने के लिए solvent चूज कर रहे हो उस solvent में कमा लो और high temperature पे वो उस solvent के अंदर ज्यादा लो सही है जब कूल करोगे तो जो extra amount उसमें हल हुई है वो crystallize out होड है the substance is less soluble at low temperature and high soluble in solvent at high temperature on cooling extra amount of solvent sorry extra amount of substance वो जो शयाँ आपने हल की है मसले चीनिव गारा जो भी आपने हल की होगी extra amount of substance is crystallize out is crystallize out इसको हम नाम देंगे is called बस is crystallized out ये principle है बेसिक बात जो अगर मैं एक बात दुबारा फिर बता दो बच्चे जो भी आपने solvent चूज करना है उसमें low temperature पे वो चीज कम आलो high temperature पे वो चीज ज्याद आलो जैसी आप उसको temperature कम करोगे जो एक्स्टा बेसिक बार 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 फिर क्रिस्टलाइज हो जाएगा उतनी अमांट और जो नीचे क्रिस्टल आपके बनेगे बिल्लकुल प्यूर होंगे बिल्लकुल प्यूर होंगे और यही हमारा मक्सूद आता है कि क्रिस्टलाइजेशन प्रॉसेस को यूज करके हम किसी भी चीज को प्यूरिफाय कर सकते हैं यह यह मारे पास प्रिंसिपल प्रिंसिपल के बाद नेक्स्ट इसमें एक शोट कोशन आता है वह यह है प् क्रिस्टलाइजेशन प्रॉसेस इन क्रिस्टलाइजेशन प्रॉसेस क्रिस्टलाइजेशन प्रॉसेस क्रिस्टलाइजेशन प्रॉसेस में यह क्रिस्टलाइजेशन के तरीका कार्म कौन कौन से स्टेप्स इन्वाल्व हो रहे होते हैं यह चीज़ अभी हमने देखनी है ब the name, सिर्फ नाम लिखने है of steps which involve which involve in crystallization process crystallization process crystallization process कौन-कौन से steps involved हो रहते हैं सिर्फ इनके नाम लिखने ये पास्स वेफर में short question काफ़ी दफ़ा आ चुका है सबसे पहले जो step है इनकी explanation भी आगे जाके करेंगे पहले नंबर पर जो step होता है बच्चा वह है choice of solvent पहला कहा जी हमरे बास choice of solvent solvent को आपने किस तरह choice करना है और का झाट आट और प्रिप्रेशन त्यारी है फ्रीप्रेशन ऑफ saturated solution by saturated solution की त्यारी है saturated solution by के थर्डום स्टेप है फिल्ट्रेशन फ्लट्रेशन यree फॉर्ष्ट स्टैप है कूलिंग और फिछ स्टैप थे उप्टेप सम इस ही दो पर पहिएम day देदेद República स्टाइस का आपने जो क्रिस्टल हासल किये हैं उनको खुशक कैसे करना है और क्रिस्टल कि किस तरह करने मतलब अगर क्रिस्टल को में रंग को खत्म कैसे करना है रंग को खत्म करना रंग को खत्म करना लो यह हमारे पास साथ या आठ स्टेप्स हैं जो के इन्वाल्व हो रहते हैं क्रिस्टलाइजेशन पॉसस में अच्छा आप यहां पर हम पहले स्टार्ट करेंगे हर एक step को explaining करेंगे इनमें जो सबसे ज़्यादा important short question के लिए steps है ना पहला step काफी ज़्यादा important short question के हवाले से इस step में से दो short question आते हैं इसके बाद obtaining of drying drying of a crystal short question के लिए step important है और एक short question इस step में से आ रहा होता है बाग की जितने बीच में step लिखे है ना यह सारे के सारे देख लीजिएगा इनको थोड़े से check का लीजिएगा इतने ज़्यादा important नहीं है जिन में से short question आ रहे होते हैं वो मैंने बता दिये एक यह step है जिसमें short question 2 short question आते हैं और एक short question इस step में से आ रहा है, इस साल जो paper हुआ है, बचे इस step में से short question उठाया, drawing of a crystal, एक MC को भी step में से उठाया, सही है, किस सरा आता है, short question, किस सरा MC को आता है, यह सारी सारी चीज़ हम देख लेंगे, सबसे पहला step कि मारे पास क्या है, choice of solvent, choice of solvent, बचीज़ से पहली बात, choice of solvent में एक method है, जिसके जरी से हम solvent को चूज़ करते हैं, मैं कहता हूँ, आपको चीनी दे दी गही है, sugar, कहता है, इसकी crystallization किस तरह करेंगे, आप crystallization करके बताओ, सबसे मुश्कल step होता है, मैं कहता हूँ, वो यह वला है, अगे वले step कुछ ज़्यादा मुश्कल नहीं है, आगे step बड़े असानी से हो जाते है, अब कहाँ, शुगर के लिए आपने solvent कौन से चूज़ करना है, अब solvent के अंदर ये एक खास बात, जो सबसे most important बात है, वो यह वले होनी चाहिए, क्या, कि low temperature पे वो चीनी को कामा लग रहे अपने अंदर, और high temperature पे वो चीनी को अपने अंदर ज़्यादा लग रहे, मैं कहत है, तो आपके बुक वाले कहता है, इसके लिए हम hit and trial method यूज़ करते हैं, आपके hit and trial method क्या है, the solvent is chosen by, chosen by hit and trial method, hit and trial method, अब hit and trial method क्या होता है, हीट and trial method को आंदर ने कहूं, तुक्का लगा गए, तुक्का लगा कर, मतलब आपने तुक्का लगा कर, कोई भी solvent चूज़ करना है, आपने वो चीज़ अगर शुगर की crystallization करना जाते हैं, आप उस solvent को लोगे, पहले उसको हल करोगे low temperature पे, फिर हल कर होगे high temperature पे, अगर तो यह वाली पहले वाली property इसमें है, तो आप solvent को चूज़ कर सकते हो, सही है, अगर यह वाली चीज़ नहीं है, तो आप solvent को हरकिस चूज़ नहीं करोगे, कोई कि अगर यह नहीं है, बाकी वाली सारी property उसके अंदर मोजूद है, तो आप solvent का भी चूज सब्सकारी इसक्ति में क्रिसलाइजेशन हो ही नहीं सकती, क्यों? क्योंकि अगर लो टमरेजर भी उतना हाल किया, हाइट अमरी उतना हाल किया, तो दोबारा क्रिसल तो बनेगी निए उसमें, सही है, तो हमारे पास चूज़ सॉल्वेंट इसमोस्ट से ज़्यादा टाइम हम मुझती सॉल्वेंट लेते हैं, उनको मिलाते हैं, मिलाकर चेट करते हैं, का यह वäll इसके अंदर एग्जिस्ट करती है, भी उसको छूज़ कर लेते हैं, ऑगर नहीं करती है, तो हम इसको रिजुख कर देते हैं, सही है? अबना जो पास्ट इस चेप्टे का सबसे मोस्ट इंपोर्टन शोर्ट कुर्शन में से जो शोर्ट कुर्शन मौजूद है वो यही है क्राइड अन्दा क्रेक्टर सिक्स फार दाचोई सॉफ़ सॉल्वेट अगर हम कोई सॉल्वेट को चूज करते हैं क्रेक्टर सिक्स क्रेक्टर सिक्स of solvent in crystallization crystallization में जो हम solvent चूज़ करते हैं उसके क्या क्राक्टर स्टिक्स होने चाहिए वो बता लो सही बचा हूँ कौन क्राक्टर सिक्स होने चाहिए पहले नंबर वे जो सबसे most important है बचा हुए यही वाला है सबसे most important क्या the solvent should dissolve minimum amount of solute at low temperature and maximum amount of solute at high temperature the solvent should solvent को चाहिए should dissolve minimum amount of minimum amount of solute at low temperature low temperature and maximum amount of solute and maximum amount of solute at high temperature high temperature पर ज्यादा से ज्यादा solvent की मिकदार हल करें अच्छा सेकिंड नंबर भी जो स्टेप हमारे पास आता है बच्चे याद रखेगा यह आपका almost principle लिए है देखो हमने प्रिंसिबल में यही बात की है यह जाका लो यही बात लिखी है हमने हाँ वर्ड हमने चेंज का नहीं थोड़े से बात वही है कि वो solvent low temperature पे कम solute हल करे high temperature पे वो ज्यादा solute हल करे अच्छा इसके पास यह सेकिंड मारे पास प्रोपड़ी होनी चाहिए ना उसमे वो यह है कि वो आपका solvent easily available होना चाहिए the solvent is easily available easily available का मतलब क्या है असानी से मिल भी जाना चाहिए सही थर्ड नमबर पे the solvent is safe to use safe to use मतलब वो इस्तेमाल करने में safe होना चाहिए सही एक ammonia है solvent ammonia याद रखिएगा ammonia वो chemical है जिसमें आप अगर उसकी bottle को खोल कर रख दें अब वहाँ पे कोई मैं गदर एक मिनिट तक नहीं खड़े हो सकते आप इस तरह का solvent चूज नहीं करोगे जो आपके लिए नुकसान दे हो सही है अमूनी इस तरह का solvent जो का आपके लिए नुकसान दे हो सकता है सही है इसके बाद फॉर्थ नंबर पे इस नौट इंजूरियस तू है इंजूरियस तू हैल्थ यह आपके लिए सिहत के लिए भी खतरनाक नहीं होना चाहिए सही है इसके बाद इस शूड भी लेस एक्सपेंसिव इस शूड भी चीप भी कह सकते हो इस शूड भी चीप चलो मैं चीप कहा देता हूँ चीप का मतलब क्या है इसको सस्ता होना चाहिए अचा एक और बात जो सबसे मौस्स इंपोर्टन है देखो हमने यह वह बला प्रॉसस किसके लिए यूज़ कर रहे है इसका परपस क्या है इसको हम यूज़ कर रहे है प्यूरिफाय करने के लिए किसी भी चीज़ को मसले मैं चाहता हूँ जी मैं शूगर को बिल्कुल प्यूरिफाय कर रहा हूँ अब शूगर के अंदर मौजूद है सैंड या कोई और इंप्यूरिटी मौजूद है मैं आप शुगर को सैंड से लग करना जाता हूँ तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि आपका जो भी सॉल्वेंट चूज करो उसके अंदर ये मटी हाल ना हूँ मटी हाल ना हूँ सिर्फ चिन्नी हाल हूँ कि आप पन में हैँ जय दिस वयुदन है कि द शॉल्वेंट्सुट्सुड ना दिस ओल्व इंपिरेटीज ना और ना करे कुछ है यह दो सॉल्वेंट सिक्स नमर पर जो क्रेक्टर सिक्स है दो सॉल्वेंट शुड नॉट डिसॉल्व इंप्योरेटि इनको इंप्योरेटिस का हल नहीं करना चाहिए और जहां फिर एक और भी बात कहा सकते हैं अगर इंप्योरेटिस आह दिसल्व इंप्योरेटिस हाल हो जाती है तो धन इट शुड नॉट क्रिस्टलाइज आऊट इट lt not क्रिस्टलाइज आऊट अब इसका मतरब समझेंगा तोड़ी देर के लिए न लिखना बांद करो मैं इस चीज का मतरब समझेगा बतला मैं यहां बात मैंने कहा गी है जी इंप्रइड पेल नमर पे तो हाल ली ना हो अगर हाल हो भी जाया तो दुम्हारा क्रिस्टाइज आउट ना हो बचे देखो अगर मैं कहता है स्पोज क्या है स्पोज कर रहा हूं कहता जी अगर हमारे पास पहले नमर मुवच्छ क्या करना जी इसको पानी के अंदा हल करना हल करने के बाद आप इसको जब फिल्टर करते हो ना तो यह वाली चीज इंप फिल्टर पेपर के उपर आ जाती है और आपके बास शूगर वाला जो सुलिशन अदा वह नीचे गुजर जाता है इस चीज आपके इंप्रस्टी से क्या वाल को जाएगी देखो आपने फिल्ट्रेशन वाला प्रसस पड़ा आपके इस तरह यह चीज आपको यह नहीं होती रेत वैसी की बढ़ी दाएगी जब आप हाई टंपरेचर पर लेके जाओगे हाई यह ते इसको लेकर जाते हो तो ह नहीं होगी जब नहीं होगी तो यह फिल्टर पर उपर आजाएगा चिनी सारी की सारी से गुज़र के नीचे आजएगी अलग होगी अलग होगी यह चलो अब दूसरे अपर पर गदा अगर स्पोस्ट के वह हल हो जाए तो वह क्रिस्ट लाइज आउट नो चलो मैं आप मान चारं मäच्छ मवजूद है आप जब फिसको ठंडा करूँगे तो चीनी के क्या बने बनेंगे ऑ हब सिंदी की क्रिस्टल ना बनें आप चीनी को लाइदा कर लोंगे है है वह भी जोलल भी सही हां ऑक जी कि यह बाते हैं कितने मैंने चे लिख देंगे हैं कम मती कुछ चार बात इंवेश्य याद रही जी है तो पहले वह चीज याद रखें बचा यह बात भी देते तो भी सही देख आक एक कम temperature पर वो चीज, solvent कमा लो और high temperature पर ज्यादा लो, बस यह principle है अच्छा, अब न एक और short question आता है मैंने का जी, इस में से दो short question आते हैं वो के तो चंद एक solvent के नाम लिखतो जो कि हम crystallization process में use करते हैं, write down the names of solvent write down the names of solvent which are used which are used in crystallization process crystallization process crystallization process में कौन-कौन से solvent इसमाल किया जाते हैं? उनके नाम लिख दो बज़े चल्द एक नाम मैं लिखना लगा हूँ साल से पहले टॉप के उपर मैं जो रिखूंगा चलो मैं फिर थोड़ से statement में फॉल्विंग solvents are used are used in crystallization process in crystallization process crystallization process में ये चांद एक solvent का इसमाल किया जाता है पहले नमबर बे water नाम याद रख लोगे? second number बे acetone ये भी पानी की तरह के chemical है इसके बाद alcohol alcohol जो यूजिली इसमाल किया जाते है वो ethyl alcohol है lab moment बढ़ी होती है ये पिने वाले alcohol होती ही इसके बाद dye ethyl ether को भी इसमाल कर सकते हैं dye ethyl ether का भी इसमाल किया जा सकता है इसके बाद हमारे पास chloro foam chloro foam chloro foam वही chemical है जिसको भी होशी के लिए इसमाल किया जाता है तो इसको भी इसमाल कर सकते हैं इसके बाद कार्बन टेट्रा क्लॉराइड कार्बन टेट्रा क्लॉराइड के फार्मन च होता है जाए carbon decraction और कोई को और solvent अगर देखा जाए carbon decraction पेट्रोल को भी समाल कर सकते हो petrol या पिर और gasoline साथ नाम लिखनी है आपको कमदगम पांच छे नाम आने चाहिए नाम याद रखने हैं वाटर एसेटोन अल्कोहल डाइथालिथर क्लोरोफॉर्म कार्बन टेट्राक्रोलियम या पेट्रोल या गैसॉलीन जो सबसे ज्यादा हम इसमाल कर रहे हैं वाटर को या रहे हैं तो व क्योंकि यह सबसे मोस्ट इंपोर्ण बचे इसमें साथे क्रेक्शिक देखा जाना वह यह वाला है पहले वाला को कम टंपरेचर पे सलीड़ कम हल करें और हाई तंपरेचर पे ज्यादा रख करें तो बचे इसमें हमने आज बात कर लिए चॉइस ऑफ सॉल्वेंट की इंश निया कीसिंट क्रिसी में आपका सारे करेस्टा lives अंपनिशन चॉछन कर चार सवांघक कनई समय hard होगा जाना है यह चाप्र मकन्मील हो जाना है मैक्सिम इसस्थे जब द लिख गह ना तो पांच दिन या छी दिन और यह च्छ आपका मकमल हो जाना है तो ईहीए आपास आज के लेक्टर अलावपेस